इस वीडियो में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम शशांक याग्निक है और हर रोज़ की तरह ये सेगमेंट आप सबके सामने है, जहां पर खेल जगत की जो भी कुछ लेटेस्ट न्यूज़ आई है, क्रिकेट फील्ड से जो भी कुछ लेटेस्ट न्यूज़ आई है, वो सब आपको इस वीडियो में पता चलेगी। और ज़्यादा लंबा ये वीडियो होगा नहीं, छोटा सा वीडियो रहेगा, लेकिन क्या कुछ खबरें हैं पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। तो सबसे पहली खबर के साथ शुरुआत करते हैं। अब कल इंडिया ने वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के साथ में एक और प्रैक्टिस मैच खेला, दूसरा मैच था ये उनका, और इस मैच में भारत को हार का सामना करना पड़ा। छत्तीस रनों से टीम इंडिया ने इस मैच को गंवा दिया। और यहाँ पर जो सिचुएशन अभी सामने आई है निकल करके वो ये है कि टीम इंडिया की जो बैटिंग थी वो लगभग लगभग आप देखेंगे तो पूरी तरह से यहाँ पर फ्लॉप होते हुए आपको दिखाई दी है, क्योंकि भाई सिर्फ और सिर्फ KL Rahul ही थे यहाँ पर जिनके बल्ले से रन्स अच्छे निकले थे, लेकिन बाकी कोई भी बल्लेबाज और अच्छे रन्स नहीं बना पाया और टीम इंडिया को इस मैच में हार का सामना करना पड़ा। लेकिन गेंदबाजी में अश्विन ने अच्छी गेंदबाजी की और उनके जो फिगर्स थे वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे और एक ओवर में उन्होंने तीन विकेट भी चटकाए थे। तो अश्विन ने एक होप दी है यहाँ पर, लेकिन जो बाकी प्लेयर्स थे उनकी तरफ से ख़राब प्रदर्शन रहा। इसके बाद बात करते हैं अगली खबर की, तो फिर सौरव गांगुली और बीसीसीआई के बीच में जो भी कुछ विवाद चल रहा है इसको लेकर के गांगुली की तरफ से भी अब बयान आया है। उन्होंने बताया कि फ्यूचर प्लान उनका क्या कुछ रहेगा, किस तरीके से सारी चीज़ें रहेंगी और जैसे भी जो भी कुछ गांगुली का आगे का प्लान जो रहेगा, गांगुली क्या कुछ करने चाह रहे हैं, क्या कुछ प्लान कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें अब गांगुली ने सामने रखी है। गांगुली ने बताया कि वो एक एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर जुड़े हुए हैं और एडमिनिस्ट्रेटर का रोल कहीं पर भी एकदम लंबे समय के लिए नहीं रहता है, किसी का भी रोल बीसीसीआई में लंबे समय के लिए नहीं रहेगा और गांगुली अब यहाँ से हटने के बाद में कोई और काम करेंगे, गांगुली ने ऐसा बताया है जब उनसे सवाल किए गए उनके अब कार्यकाल ख़त्म होने जा रहा है, इसके बाद वो क्या करेंगे इसको लेकर। इसके बाद बात करते हैं अगली खबर की, तो फिर अब यहाँ पर KL Rahul वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जो मैच हुआ था इसमें उन्होंने चौहत्तर रन बनाए थे, लेकिन उसके बावजूद KL Rahul बहुत ज़्यादा ट्रोल हो रहे हैं और ट्रोल होने की वजह है उनकी धीमी बल्लेबाजी। अब आप KL Rahul का ओवरऑल स्कोर देखेंगे तो उनके बल्ले से यहाँ पर रन्स जो निकले थे वो निकले थे चौहत्तर, गेंद उन्होंने खेली थी तिरपन। यहाँ पर आपको उनका स्कोर अच्छा दिखाई देगा, लेकिन जो उनका अर्धशतक बना था तब तक उन्होंने तैंतालीस गेंदें खेली थी। अब तैंतालीस गेंदें खेलने के बाद में वो अपना अर्धशतक बना रहे हैं, काफ़ी धीमी बल्लेबाजी थी और इस वजह से KL Rahul troll हो रहे हैं। यूज़र्स का तो इतना तक कहना है कि KL Rahul अपनी जगह फिक्स करने के लिए टीम में कि इस तरह से धीमी बल्लेबाजी कर रहे हैं और एक ही सेल्फिश बल्लेबाजी है, ऐसा सोशल मीडिया पे ट्रोलर्स का कहना है। तो KL Rahul की बल्लेबाजी आप सब जानते हैं क्या उनका नेचर है खेलने का और वो टीम को भारी भी पड़ जाता है कई बार। इसके बाद बात करते हैं अगली खबर की, तो फिर अब एक और खबर है और ये खबर है शाहीन शाह अफरीदी से जुड़ी हुई। अब यहाँ पर गौतम गंभीर ने बताया कि शाहीन शाह अफरीदी के खिलाफ किस तरीके से बल्लेबाजी की जा सकती है, किस तरीके से खेला जा सकता है। उन्होंने कहा आप इनके खिलाफ डर के या इनका सामना करने के पर्पज़ से इनको रोक के खेलने के पर्पज़ से आप ना खेलें। आप तैयारी जो करें, अपनी बल्लेबाजी जो करें, इनको आप अटैक करने की कोशिश करें, इनके खिलाफ आप रन बनाने की कोशिश करें और अगर आप ऐसा करते हैं तो फिर टीम को सक्सेस ज़रूर मिलेगी और बल्लेबाजों को भी शाहीन शाह अफरीदी के खिलाफ सक्सेस मिलेगी। इसके बाद बात करते हैं अगली खबर की, तो फिर डेविड वार्नर से जुड़ी खबर है और खबर ये है कि क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया आज एक मीटिंग होने वाली है, उसमें डेविड वार्नर पे जो कप्तानी के लिए बैन लगाया हुआ है लाइफ टाइम का, उसको हटाने की बात कर सकता है, उस पर चर्चा हो सकती है। तो आज की जो भी कुछ बड़ी बड़ी खबरें थी वो सब मैंने आपको बताई है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो उसको प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके अपना फीडबैक भी दे सकते हैं। अब आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए गुड बाय।